टाइटल सोनू का सफर सपनों का पीछा। बहुत सालों पहले एक गांव में एक छोटा सा बच्चा रहता था जिसका नाम सोनू था। सोनू थोड़ा आलसी था, लेकिन उसके दिल में एक बड़ा सपना था। उसका सपना था कि वह बड़ा आदमी बनेगा और अपने माता-पिता का गर्वशील होगा। एक दिन सोनू ने एक पुरानी किताब मिली जिसमें थी एक कहानी जो उसकी आंखों को खोल दी। वह कहानी सिखाती थी कि सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। सोनू ने तय किया कि वह भी मेहनत करेगा और अपने सपनों को हकीकत में बदलेगा। उसने स्कूल में मेहनत करना शुरू किया और अपने गुरुओं से सीखा कि पढ़ाई में लगाव और आत्मविश्वास का महत्व है। सोनू ने अपनी पढ़ाई में मेहनत की और उसने एक अच्छे कॉलेज में प्रवेश प्राप्त किया। वह अपने माता-पिता के लिए गर्वित हो गया और उन्हें खुशी में भर दिया। जब सोनू ने अच्छी शिक्षा प्राप्त की तो उसने अपने गांव के लिए कुछ करने का निर्णय किया। उसने एक स्कूल खोला और अपने गांव के बच्चों को शिक्षा का सुरग दिया। इस सफलता के सफर में सोनू ने सीखा कि सपनों की पूर्ति के लिए मेहनत, आत्मविश्वास और संघर्ष का साथ होना बहुत महत्वपूर्ण है। उसकी कहानी हमें यह सिखाती है कि किसी भी सपने को हकीकत में बदलने के लिए हमें अपनी मेहनत में पूरा विश्वास रखना चाहिए। अगर आपने यह कहानी पसंद की है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको और नई कहानियां मिलती रहें।